हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। तो उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और पढ़ाई भी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। साथियों, यहाँ पे हम लोग bpsc से जुड़ी हुई अपडेट के बारे में बात करेंगे। आ, दो अपडेट के बारे में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे। आ, पहला अपडेट तो हम लोग बात करेंगे कि जो सिक्सटी सेवेंथ bpsc का पीटी का एग्ज़ाम हुआ तो उसका रिजल्ट का अपडेट क्या है, आ, क्या bpsc अभी सिक्सटी सेवन पीटी का स्क्रूटनी शुरू किया है कि नहीं किया है ओएमआर सीट का, ताकि रिजल्ट आपका जल्दी आ सके। और दूसरा चीज़ हम लोग देखेंगे कि जो bpsc सिक्सटी एट्थ का notification है और जिनका एग्ज़ाम इस बार का सिक्सटी सेवन का अच्छा नहीं किया है या जो पहली बार इसमें शामिल होंगे, तो ये दोनों न्यूज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे जो अपडेट है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले जो रिजल्ट का कैलेंडर है उसको देख लेते हैं कि क्या बोला गया था कैलेंडर में और क्या संभावना है रिजल्ट आने का आपका। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं ये बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का ऑफिशियल ये कैलेंडर है जो 16 सितंबर को जारी किया गया था। तो सबसे पहले कैलेंडर में हम लोग देखते हैं कि इसमें कितना डेट बताया गया है और जो आज की अपडेट है वो अपडेट क्या है उसको भी देखेंगे। तो पहले डेट यहाँ पे देख लेते हैं। तो नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे आप लोग और नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सिक्सटी सेवेंथ देख सकते हैं सिक्सटी सेवन सी सी ई यहाँ पे दिया गया है जो आपका एग्जामिनेशन का डेट है तीस नौ दो हज़ार बाईस को, जो कि bpsc के पीटी का एग्जाम लिया गया। रिजल्ट की बात करें साथियों यहाँ पे तो देखिए रिजल्ट यहाँ पे दिया है कि चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक आपका जारी कर दिया जाएगा, यानी चौदह नवंबर तक जो पीटी का रिजल्ट है आपका जारी कर दिया जाएगा। तो अब इसमें तो दे दिया है चौदह तारीख, आज का अपडेट देखते हैं कि आज का अपडेट क्या है और उसके अनुसार क्या चौदह तक आ पाएगा या आगे बढ़ेगा डेट, तो चलिए उसको भी देख लेते हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स कैलेंडर में आपने देखा कि चौदह का वहाँ पे डेट दिया गया है कि चौदह नवंबर तक आपका पीटी का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो आज का यहाँ पे पेपर का कटिंग देखेंगे आप लोग, BPSC O M R sheet की साइनिंग शुरू पंद्रह नवंबर तक परिणाम। तो डिटेल में पूरा न्यूज़ को देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो जागरण का ये न्यूज़, बिहार लोक सेवा आयोग bpsc ने सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के बाद उसकी ओ एम आर सीट की यहाँ पे स्कैनिंग शुरू कर दी है। आयोग की ओर से पूरी प्रक्रिया को पारदर्शी रूप से किया जा रहा है। आयोग कार्यालय में फुल प्रूफ व्यवस्था के तहत पूरी प्रक्रिया को वीडियो मॉनिटरिंग के की जा रही है। यहाँ पे आगे देखेंगे तो इसका बैकअप भी एक वर्ष तक सुरक्षित रखा जाएगा। आयोग के सचिव अमरेंद्र कुमार ने बताया कि सड़सठवीं पीटी का ओएमआर सीट की स्कैनिंग शुरू कर दी गई है। अब पंद्रह नवंबर तक इसके परिणाम को जारी करने की कवायद की जा रही है। उसके बाद सफल अभ्यर्थियों को उनकी लर्निंग में ओएमआर की कॉपी डाल दी जाएगी। इसके बाद वह अपने मूल्यांकन के पहले तथा मूल्यांकन के बाद ओएमआर सीट को देख सकेंगे। बिहार लोक सेवा आयोग ने शुक्रवार को आयोजित सड़सठवीं प्रारंभिक पुनर्परीक्षा का प्रोविजनल आंसर की एक अक्टूबर को जारी की गई थी। इसमें किसी प्रकार की आपत्ति को आयोग के पास साक्ष्य सहित बारह अक्टूबर की शाम पाँच बजे तक पहुंचना है। इसके बाद आयोग आपत्ति को विशेषज्ञ के दिखाने के बाद आदर्श उत्तर तैयार कराएगा। देखिए साथियों, जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो आपका ओ एम आर सीट की चेकिंग की प्रक्रिया है ये शुरू हो गई है। अमरेंद्र कुमार ने बताया है यहाँ पे, जो कि सचिव हैं bpsc के। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि स्कैनिंग तो शुरू हो चुकी है, तो आपका रिजल्ट हर हाल में पंद्रह तक आ जाएगा, पंद्रह अक्टूबर के, पंद्रह नवंबर के अंदर में ही आएगा, ये तो कंफर्म है। और दूसरा बात कि इसमें दिया गया था आपको ऑप्शन कि अगर किसी आंसर पे आपत्ति है आपको तो बारह बारह तक आपको पहुंचाना था लेटर वहाँ पे, तो आज तो ग्यारह हो गया, अब तो बाई पोस्ट आप भेज नहीं सकते हैं। तो अगर कोई नहीं भेजे हैं तो अगर अभी भी उनको आपत्ति दर्ज कराना है तो अब एक ही ऑप्शन है कि वहाँ पे जाके आपको सबमिट करना होगा जो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस होगा, ताकि उनको पहुँच जाए कल तक के डेट में। अब बात कर लेते हैं साथियों कि अभी आपको क्या करना चाहिए। तो जैसा कि यहाँ पे डेट की बात करें हम लोग तो उनतीस दिसंबर को आपका मेंस का एग्जामिनेशन लिया जाएगा। तो यहाँ पे वैसे कैंडिडेट आप लोग रिजल्ट के इंतजार में ना रहें कि रिजल्ट आएगा तो अगर रिजल्ट हो उसके बाद मेंस का तैयारी शुरू करेंगे। जिनका भी सौ के आसपास नंबर बन रहा है, जनरल कैंडिडेट है, सौ प्लस है उनका, तो वो लोग बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं इसका मेंस का, क्योंकि इस बार का जो कट ऑफ होगा, जहाँ तक उम्मीद है कि जनरल का कट ऑफ एक सौ पाँच के अंदर में ही रहने वाला है। चूँकि इस बार एग्जामिनेशन भी पूरे स्वच्छ वातावरण में लिया गया, कहीं पे कोई चीटिंग की न्यूज़ नहीं आई और पेपर भी अच्छे लेवल का, ठीक ठाक लेवल का था, तो बिल्कुल एक सौ पाँच के अंदर में इस बार कट ऑफ का चांस है। तो मेंस का तैयारी में आप लोग लग जाइए जिनका भी पेपर अच्छा गया है। और दूसरा बात कि यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो अड़सठवीं के इंतजार कर रहे हैं तो उनका क्या अपडेट है। तो अड़सठवीं के लिए मैं बता दूं साथियों कि अभी अड़सठवीं के लिए बोला गया था कि अक्टूबर में आपका notification आ जाएगा, लेकिन आज दस हो गया और अभी तक नहीं आया, तो इसका क्या कारण है? तो मैं यहाँ पे बता दूं आपको कि इसके लिए होता क्या है कि पहले वैकेंसी मांगी जाती है हर डिपार्टमेंट से। तो अभी तक जो अपडेट आ रही है उसके अनुसार अभी लगभग अढ़ाई सौ से तीन सौ सीट पे जो है सरकार के पास, जो आयोग है उसके पास नोटिस गया है कि तीन सौ हर डिपार्टमेंट से यहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट से वैकेंसी पहुँची है। लेकिन जो सबसे मेन इसमें पोस्ट होता है, जैसे कि आपका एस डी एम हो गया और डी एस पी हो गया, तो इन दो पदों के लिए अभी भी जो लिस्ट है वैकेंसी की वो अभी आयोग के पास नहीं पहुंची है। तो जैसे ही एसडीएम और डीएसपी के जो पोस्ट के लिए लिस्ट है वहां पे पहुंच जाता है तो फिर से इसके लिए एक फ्रेश notification आएगा। और ये उम्मीद है साथियों कि आपका 20 अक्टूबर के बाद उम्मीद कर सकते हैं कि ये notification आपके पास पहुंच जाएगा, क्योंकि अब केवल यही दो पोस्ट है जिसका notification सरकार के पास जो सीट की रिक्तियां हैं, रिक्तियों की सूचना वहां पे जाना है। और जैसे ही रिक्तियों की सूची आप पहुंच जाती है उसके बाद एक रोस्टर वाइज आपका क्लियरेंस करके वैकेंसी को जारी कर दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि अक्टूबर के थर्ड वीक में आपका notification का पूरे चांस है आने का, और थर्ड वीक में अगर नहीं आता है तो लास्ट अक्टूबर तक हर हाल में आपका ये वैकेंसी मिल जाएगा, क्योंकि उस समय तक क्लियरेंस हो जाएगा रोस्टर का, जहाँ तक उम्मीद है बीस अक्टूबर के बाद। तो बिल्कुल आप लोग तैयारी में लगे रहे हैं, जो भी अड़सठवीं के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि notification तो इसका अक्टूबर के लास्ट तक एंड में हर हाल में आ जाएगा, लेकिन आप लोग को तैयारी में लगे रहना है, notification का इंतजार नहीं करना है। आ, बाकी अपडेट के लिए चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए। और मिलते हैं जल्द ही नए अपडेट में, तब तक के लिए बने रहे चैनल पर। धन्यवाद।